नमस्कार दोस्तों, तो आज हम जानेंगे कि आखिर ये आयुर्वेद के वात, पित्त और कफ ये जो त्रिदोष है, आखिर ये है क्या। तो हम जानते हैं कि Vata Pitta Kapha ये दोष है। तो जब भी ये दोष हमारे शरीर में अपने प्राकृतिक अवस्था में रहते हैं, अपने नेचुरल फॉर्म में रहते हैं, जब वो बैलेंस्ड रहते हैं तो हमारा शरीर अच्छे से काम करता है, हमें कोई बीमारी नहीं होता है, हमारे शरीर में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और हम स्वस्थ रहते हैं। लेकिन जब ये दोष वात, पित्त और कफ इम्बैलेंस्ड हो जाएंगे, यानी कि ये हमारे शरीर में विकृत हो जाएंगे, विशिएट हो जाएंगे, तो अलग-अलग प्रकार की बीमारियां उत्पन्न होती है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर ये वात है क्या। तो वात दोष जो है, वात दोष के बारे में आचार्य ने बताया है कि तत्र वृक्ष लघु शीतः खरः सूक्ष्मक्षलो अनिलः। उन्होंने एक संस्कृत का जो एक श्लोक टर्म दिया है, उसके हिसाब से हम समझ सकते हैं कि जो वात है उसका क्वालिटी कैसा रहता है। तो वात मान लीजिए कोई अगर आपके पास कोई सब्सटेंस है, कोई आपके पास कोई चीज़ है, जैसे आपके पास कोई फल है, तो वह फल अपने गुण में कैसा है। अगर उस फल का गुण वात के साथ मैच करता है तो वह फल में वात की क्वालिटी ज़्यादा है। इसका मतलब कि अगर उस चीज़ को हम खाएंगे तो हमारे शरीर में वात बढ़ेगा, और जब वात बढ़ेगा तो वात बढ़ने के वजह से हमारे शरीर में आचार्य ने अलग-अलग प्रकार की बीमारियों के बारे में बताया है कि अगर वात बढ़ता है तो ये ये बीमारियां उत्पन्न होती है। तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि जैसे आपके पास एक फल है तो उसका अगर गुण रुक्ष है, जैसे बोला है आचार्य ने तत्र रुक्षो लघु शीतः खरः सूक्ष्म चलो अनिलः, तो अगर उसका गुण रुक्ष है, ड्राई है, अगर वो फल बहुत खाने में ड्राई है, अगर वो शीत है, उसका गुण, अगर उस फल का गुण शीत है, ठंडा है, जैसे ठंडा फ्रूट में क्या आता है, केला हो गया ये ठंडा है, अंगूर हो गया ये ठंडा है, तो ये सभी चीजें जो है इनका गुण क्या है, ठंडा है, तो वो वात का गुण से मैच कर रहा है, इसका मतलब कि उसमें वात के गुण है। तत्र रुक्ष लघु, वो हल्का रहता है, अगर वह फल अपने गुण से हल्का है, जैसे जैसे हम कुछ चीजें खाते हैं तो वो पचने में बहुत हल्का रहता है। अगर हम कोई अनाज खाते हैं जो कहते हैं कि वो पचने में काफी हल्का है, जैसे बाजरे की रोटी, ये सब बहुत पचने में हल्का होता है, तो उसमें वात गुण पाया जा रहा है, मतलब कि उसको खाने से हमारे शरीर में वात बढ़ेगा। तो वात बढ़ेगा तो क्या होगा, हमारे शरीर में जो वात बढ़ने की वजह से जो बीमारियां हैं वो आना चालू स्टार्ट हो जाएंगी। तो तत्र रुक्षो लघु शीतः खरः, जो खरा है, सूक्ष्म है, जो यानी जो बहुत छोटा है, अपने गुण से वो छोटा है, तो वो क्या है, वात दोष का गुण है, वो वात का उसमें लक्षण दिखाई दे रहा है। और जो हमेशा चलते रहता है, जो हमेशा मूव करते रहता है, जैसे हमारे शरीर में अगर आप अंग्रेजी साइंस के हिसाब से समझेंगे तो ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, तो ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर में घूमते रहता है। हमारे शरीर में अलग-अलग, जैसे वो ऑक्सीजन ब्लड को कैरी करता है, जो हमारे शरीर में अलग अलग जो टिश्यूज है वहाँ तक पहुंचाता है। तो यहाँ जो है वात, वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के तरीके से हम उसको समझ सकते हैं कि वात जो है वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड है, क्योंकि उसका गुण है चला, वो हमेशा घूमते रहता है। तो वहाँ पे अलग अलग जो दुनिया में अलग अलग चीजें हैं, अगर वो बहुत हल्का है, हमेशा घूमते रहता है, तो वह क्या है, वात गुण से उसको हम समझ सकते हैं। तो आचार्य ने पित्त दोष जो है, अब दूसरी जो दोष है वो क्या है, पित्त दोष। तो पित्त दोष के बारे में आचार्य ने क्या बताया है, तो पित्त दोष को उन्होंने वो कहते हैं कि जो गर्म हो, उष्ण हो अपने गुण से, जैसे जो भी हम खान, जैसे लहसुन है, तो लहसुन अपने गुण से क्या होता है, उष्ण है, वो बहुत गर्म है, तो वो खाने से हमारे शरीर में क्या होगा, पित्त दोष बढ़ेगा। पित्त दोष बढ़ेगा तो क्या होगा, पित्त का विकृति होगी, वो अपने प्राकृतिक नेचुरल अवस्था में नहीं रहेगा। अगर हम ज्यादा लहसुन खा रहे हैं, प्याज खा रहे हैं, तो ये सभी चीजें क्या होते हैं, तामसिक चीज होते हैं जो तमस को बढ़ाता है और गर्म होते हैं। तो ये किसके गुण है, पित्त के। तो इस कैसे समझ सकते हैं कि अगर पित्त का गुण अगर उष्ण है, बढ़ाता है, तो यहाँ से लहसुन और प्याज भी हमें क्या बढ़ाएगा, हमारे शरीर में वो पित्त दोष को बढ़ाएगा। तो पित्त दोष के बढ़ने की वजह से जो भी पित्त के बारे में आचार्य ने बताया कि पित्त दोष के बढ़ने से किन किन बीमारियां उत्पन्न होती है, जैसे आपको स्किन प्रॉब्लम हो सकता है, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये सभी चीजें जो आचार्य ने बताया है, ये सभी चीजें जो बाहर की दुनिया में जो भी चीजें हैं और पित्त दोष है, उसको हम दोनों को एक समान रख के समझ सकते हैं कि जो गर्म है बहुत वो क्या है, उसमें पित्त के गुण है, यानी कि वो पित्त दोष को हमारे शरीर में बढ़ाएगा। और जो शर है, शर मतलब क्या है, और जो द्रव है जो हमेशा लिक्विड के फॉर्म में है, तो उसको आचार्य ने बताया कि पित्त लिक्विड के फॉर्म में है, मतलब कि जो हमारा ब्लड है, हमारा खून है, उसमें भी पित्त की प्रधानता पाई जाती है। तो पित्त दोष को हम इस तरह से समझ सकते हैं, जो गर्म है, जो तीक्ष्ण है। तीक्ष्ण कहने का मतलब है कि जैसे मान लीजिए आप कोई चीज खाते हैं, वो बहुत तेजी से हमारे शरीर में जाके काम करता है। जैसे मिर्ची है, तो मिर्ची जब हम खाते हैं तो वो तुरंत हमें जलन जलन उत्पन्न करता है हमारे शरीर में। लहसुन खाते हैं तो वो तुरंत गर्मी उत्पन्न करता है हमारे शरीर में। अदरक अगर खाते हैं तो अदरक भी हमारे शरीर में तुरंत वो तीक्ष्णता उसकी गुण है, तो उसी तरह से वो क्या है, पित्त दोष उसमें, पित्त का गुण उसमें पाया जा रहा है। और अभी हम समझेंगे कि आचार्य ने आखिर कफ के बारे में क्या बताया है और कैसे आप बाहरी दुनिया के हिसाब से कफ को समझ सकते हैं। तो कफ वह है जो बहुत भारी होता है, मतलब कि वह हमेशा भारी रहेगा। जैसे जो लोग मोटा होते हैं उनमें कफ की प्रधानता ज्यादा होती है, और कफ दोष जो भारी है, जो पचने में भारी होता है, जो अपने गुण से भारी होता है, तो वो सभी चीजें कफ की उसमें प्रधानता है। कफ दोष को वो विकृत करेगा, वो बढ़ाएगा ज्यादा खाने से।
और जो स्निग्ध हो, स्निग्ध मतलब कि वो चिकनापन हो, जैसे कि तेल है, घी है, ये सभी क्या है, ये कफ को बढ़ाएंगे, आपके शरीर में जो कफ दोष है उसको बढ़ाएगा और आपके शरीर को ये मोटा करेगा, क्योंकि कफ दोष क्या है, भारी है, ऊपर से स्निग्ध है, तो यह क्या करेगा, हमारे शरीर में कफ को बढ़ाएगा। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि कफ दोष क्या है, पित्त दोष क्या है और वात दोष क्या है। तो इस वीडियो में हमने जाना कि वात, पित्त और कफ दोष को हम बाहरी दुनिया के हिसाब से कैसे समझ सकते हैं। अगर आपको इनके बारे में थोड़ा भी नॉलेज नहीं है तो इस वीडियो से आप जरूर कुछ ना कुछ आपको मिला होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे। धन्यवाद।